जैश्री कृष्ण, आज हम कहानी सुनेगे जीत की गाथा. इस कहानी में हम एक खिलाडी की कहानी सुनते हैं, जो कथिनायों के बावजू जीत की ओर बढ़ता है. ये कहानी हमें ये सिखाती है कि हमें सभी परिस्थितियों में सकारात्मक रहना चाहिए और हमेशा अपनी जी और सकारात्मक व्यक्तित्व वाला था. वो ही एक खिल की प्रेमी था और खुद को विभिन खेलों में महारत प्राप्त करने का सपना देखता था. ये जीवन में कई मुश्किले आई. पहले तो वह अपने खेल की रूची को लेकर अकेला था. उसके परिवार वाले उसे ख पर प्रतियोगिता में हिस्सा लेने का मौका मिला. ये जीवन अपने अभ्यान की शुरुवात की, लेकिन उसे पता था कि इस प्रतियोगिता में उसे बहुत सारी मुश्किले प्राप्त होंगी. प्रतियोगिता के दौरान ये जीवन को कठिनायों का सामना करना पड़ा. वो अपनी प्रदर्शंग शम्ता में कमी महसूस कर रहा था और एक समय ऐसा आया जब उसे लगा कि उसकी हारते हो चुकी है। लेकिन उसने हार मानने की बजाए सकारात्मक सोचने का निर्ने लिया। यश ने खुद को सामर्थ और सयम से भरपूर महसूस करने का प्रयास किया। वो निरंतर मेहनत करता रहा और अपने को सुधारने के लिए प्रयास करता रहा। अपने को बहतर बनाने के लिए उसने नई तक्नीकों का अध्यायन किया और उसे अपने खेल में लागू किया। धीरे धीरे यश अपने दूसरे प्रतियोगिता में सुधार दिखाने लगा। वो पहले से जादा सुरक्षित, तीज और बुद्धिमान हो गया था। अपने प्रतिद्वन्द्वियों को हराने के लिए उसने बहतरीन प्रदर्षन किये और उसके सपने को पूरा करने के लिए जीवन भर के प्रयासों को समर्ठट किया। यश्ट की इस कहानी से हमें ये सिख्ष मिलती है कि जीवन में हमेशा सकारात्मक रहना चाहिए, भले ही हमारे सामर्थ्य को कितनी भी मुश्किल्य मुश्किले आएं। हमेशा अपने लक्षय के प्रती संकल्पित रहना चाहिए और अपने को सुधारने के लिए प्रयास करना चाहिए। हार माने की बजाए हमे उससे सीख लेनी चाहिए और आगे बढ़ने के लिए ततपर रहना चाहिए। इन motivational कहानियों को पढ़कर आपको निरंतरता, समर्पन आत्म विश्वास और संघर्ष की महत्व पूर्णता का अनुभाव होगा ये कहानिया आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगी और आपको अपने लक्षों की उर ले जाएंगी जै श्री कृष्ण विडियो लाइक करे और चैनल सब्सक्राइब करे धनिवाद